Good morning dear student, welcome to SHREE B.L. MEMORIAL ACADEMY online platform. हमने इनकी एक्सरसाइज ए और बी दोनों कंप्लीट की थी, अब इसकी एक्सरसाइज सी कंटिन्यू करने जा रहे हैं। चैप्टर है सेवन और चैप्टर का नाम है places around us. Exercise C में आपको क्या करना है, two sentence are given here, tick the right suggestion which you should follow and cross the wrong one. जो आपके राइट होगा उसके आगे आपको क्या करना है, राइट का निशान लगाना है। जो रॉन्ग है उसके आगे आपको क्या लगाना है, क्रॉस का निशान लगाना है। फर्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है, we should not take anything including eatables from strangers, we should never follow them. इसका अर्थ क्या हुआ, स्ट्रेंजर्स सबसे पहले लिखा हुआ है और इसमें लिखा हुआ है इंक्लूडिंग ईटेबल्स। जैसे अपने कोई अनजान व्यक्ति होता है, अनजान व्यक्ति होता है वो अपन को कोई चीज देता है तो उस चीज को अपन को खाने की चीज को कभी भी नहीं लेनी चाहिए। इंक्लूडिंग ईटेबल्स, ईटेबल्स का अर्थ होता है खाने की चीज। कोई भी अगर अनजान व्यक्ति अपन को बोलता है खाने की चीज लेने के लिए तो उस चीज को अपन को नहीं लेनी चाहिए। We should never follow them. नहीं, अगर वो अपन को बोलता है कि साथ में चलो तो कभी भी उनके साथ में भी कभी भी उनके साथ नहीं जाना चाहिए। तो ये क्या होगा, रॉन्ग होगा या राइट होगा? ये क्या होगा, राइट होगा, क्योंकि ये बता रहा है we should never follow them. Never का अर्थ होता है कभी नहीं, तो अपन को कभी भी अनजान व्यक्ति के साथ नहीं जाना चाहिए। तो ये क्या होगा, राइट। तो इसके आगे आप क्या लिखोगे, राइट का निशान करोगे। सेकंड क्वेश्चन लिखा हुआ है, we should be kind and courteous to our neighbours. Kind का अर्थ होता है दयालु और कोर्टियस का अर्थ होता है विनम्र। क्या होता है इसका अर्थ, विनम्र, और काइंड का अर्थ होता है दयालु। We should be kind and courteous to our neighbours. Neighbours का अर्थ होता है पड़ोसी। अपन को हमेशा हमको क्या करना चाहिए, हमेशा पड़ोसी होते हैं उनसे अपन को कैसा व्यवहार करना चाहिए, उनके साथ अपन को कैसे रहना चाहिए, हमेशा दयालु और विनम्र स्वभाव उनके साथ में रखना चाहिए और उनके साथ में ऐसे मिलनसार रहना चाहिए। तो ये भी क्या होगा, right. Question number D, question number D क्या लिखा हुआ है, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। इसमें क्या है, आपको क्वेश्चन लिखे हुए हैं और आपको आंसर देने हैं। फर्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है, where would you go if you wish to buy a school bag, lunch box, water bottle. अब बाई का अर्थ क्या होता है, B U Y buy, buy का अर्थ होता है खरीदना। Where would you go if you wish to a school bag, lunch box, water bottle. इसमें क्या बताया गया है, वेयर का अर्थ होता है कहाँ। अपन है ना स्कूल का बैग, लंच बॉक्स और वाटर बॉटल कहाँ से खरीदते हैं। बाई का अर्थ होता है खरीदना, कहाँ से खरीदते हैं, मार्केट से। तो इसका आंसर क्या होगा, market. M A R K E T, market. क्या लिखोगे इसका आंसर आप, मार्केट।
सेकंड क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, write names of two of your friends who live in your neighbourhood. यहाँ पे आपको अपने टू फ्रेंड्स के नेम लिखने हैं। नेबरहुड जो अपने आपके पड़ोस में रहते हैं उनके आपको टू फ्रेंड्स के नेम लिखने हैं। अब जैसे आपके पड़ोस में कौन-कौन आपके फ्रेंड है उसके नाम आपको यहाँ पे लिखने हैं। सबसे पहले आप क्या लिखोगे, सेकंड क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, write names of two of your friends who live in your neighbourhood. आपके पड़ोस में जो आपके फ्रेंड है उसके आपको दो नेम लिखने हैं। जैसे मैंने लिखा है रितिका और अनुष्का, तो आप रितिका और अनुष्का नहीं लिखोगे, कंपलसरी नहीं है कि आपको भी यही नेम लिखने हैं। जैसे बॉयज हो गए तो वो अपने बॉयज के नाम लिखेंगे, जैसे गर्ल्स है तो वो अपने गर्ल्स के फ्रेंड के नाम लिखेगी। और ये कंपलसरी नहीं है कि मैंने रितिका और अनुष्का लिखा है तो आप भी यही लिखोगे। आपके जो फ्रेंड है आपको वो यहाँ पे नेम फिल करने हैं। Thank you.